C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूरवा, भाग एक।
सोलहवां पाठ। Shillong से Phone, पृष्ठ संख्या तिरासी से सतासी तक। प्रस्तुत है पाठ Shillong से Phone.
Phone की घंटी बजती है। ननकू Phone उठाकर।
हेलो, आप कौन साहब बोल रहे हैं?
अमरनाथ।
मैं अमरनाथ बोल रहा हूँ, Shillong से।
ननकू।
हाँ बाबूजी, नमस्ते। मैं ननकू बोल रहा हूँ। आप लोग कैसे हैं?
अमरनाथ।
हम सब ठीक हैं। अच्छा, रमा को बुलाओ।
ननकू।
बहन जी, आपके भाई साहब का Phone है।
रमा।
अभी आ रही हूँ।
आकर Phone उठाती है।
हेलो भैया, नमस्ते। क्या हाल चाल हैं?
अमरनाथ।
सब मज़े में हैं। तुम लोग क्या कर रहे हो?
रमा।
आज छुट्टी का दिन है, सब लोग घर पर ही हैं। टिंकू टीवी पर कार्टून देख रहा है।
अमरनाथ।
और बिटिया श्यामला क्या कर रही है?
रमा।
वह संगीत का अभ्यास कर रही है। बड़ा बेटा राजेश टेबल टेनिस खेल रहा है। जीजाजी को बुलाऊं?
अमरनाथ।
ज़रूर, मैं सुरेश बाबू से बात करना चाहता हूँ।
रमा।
जी, सुनिए, Shillong से भैया का Phone है, आपको याद कर रहे हैं।
सुरेश।
नमस्कार भैया, क्या हाल चाल है? भाभी जी ठीक हैं?
अमरनाथ।
मज़े में हैं। इस समय तो वे बगीचे में हैं, पौधों को पानी दे रही हैं।
श्यामला आकर।
पापा जी, किसका Phone है?
सुरेश।
तुम्हारे मामा जी बोल रहे हैं। लो, उनसे बात करो।
श्यामला।
मामा जी, प्रणाम।
अमरनाथ।
जीती रहो बेटी। आजकल संगीत सीख रही हो, कब से?
श्यामला।
तीन चार महीने से सीख रही हूँ। हमारे घर के पास गंधर्व कला विद्यालय है ना, वहीं से सीख रही हूँ।
अमरनाथ,
क्या वहाँ रविंद्र संगीत भी सिखाते हैं?
श्यामला,
हाँ मामा जी, वहाँ रविंद्र संगीत सिखाते हैं। मेरी भी इच्छा है, मैं ज़रूर सीखूँगी।
अमरनाथ।
तुम्हें मेरी शुभकामनाएँ। अपने पापा को मेरी नमस्ते कहना। अभ्यास। एक। अब मैं पढ़ता हूँ, आप सुनिए। संगीत, इच्छा, बगीचा, भैया, भाभी, जीजा, हालचाल ठीक ठाक प्रणाम, याद करना, बात करना, अभ्यास करना। शुभकामनाएँ, जीते रहो, मज़े में हैं। अब आप कुछ वाक्यों का निर्माण कीजिए। मैं आपको कुछ शब्द बताऊँगा। पहले स्तंभ में शब्द हैं, मैं, तुम, वह, श्याम, हम, आप, वे, पिताजी। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं, Kitaab, काम, फुटबॉल। तीसरे स्तंभ में शब्द हैं, खेल, कर, पढ़। चौथे स्तंभ में शब्द हैं, रहा हूँ, रहे हो, रहा है, रहे हैं। यह भी समझ लीजिए कि ये सभी वाक्य पुल्लिंग में बनेंगे। अब मैं आपको उदाहरण के लिए कुछ वाक्यों का निर्माण करके बताता हूँ। जैसे, मैं Kitaab पढ़ रहा हूँ। तुम Kitaab पढ़ रहे हो। या फिर पिताजी काम कर रहे हैं। श्याम काम कर रहा है। इसी प्रकार आप भी इन शब्दों से वाक्यों का निर्माण कीजिए।
अब इसी प्रकार से मैं आपको कुछ और शब्द देता हूँ। इनसे जो वाक्य बनेंगे, वे स्त्रीलिंग में होंगे। पहले स्तंभ में शब्द हैं, मैं, तुम, वह, गीता, हम, आप, वे, माताजी। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं, Kitaab, काम खो खो तीसरे स्तंभ में शब्द हैं, खेल, कर, पढ़। चौथे स्तंभ में शब्द हैं, रही हूँ, रहे हो, रही है, रही हैं। उदाहरण के लिए, अब मैं आपको कुछ वाक्यों का निर्माण करके बताता हूँ। जैसे, गीता Kitaab पढ़ रही है। हम Kitaab पढ़ रही हैं। तुम काम कर रही हो। माताजी काम कर रही हैं। ख। अब आप कुछ समान अर्थ वाले शब्द सुनिए। छुट्टी, अवकाश, इच्छा, चाह, मज़ा, उमंग, ज़रूर, अवश्य, प्रणाम, नमस्कार। तीन। अब मैं आपको कुछ क्रिया शब्द बताऊँगा। उसके बाद मैं आपको कुछ अधूरे वाक्य बताऊँगा। क्रिया शब्दों से उन वाक्यों को पूरा कीजिए। क्रिया शब्द हैं, रहा हूँ, रहा है, रही है, रहे हैं, रही हैं। अब वाक्य सुनिए। एक, मैं स्कूल जा रिक्त स्थान। दो, पिताजी बगीचे में टहल रिक्त स्थान। तीन, शीला बाज़ार से आ रिक्त स्थान। चार, लड़कियाँ कमरे में पढ़ रिक्त स्थान।
पाँच, लड़के मैदान में क्रिकेट रिक्त स्थान। चार, क। अब आपको वाक्य बदलने हैं। वाक्यों को बदलने के लिए मैं आपको शब्द भी दूँगा। उदाहरण के लिए वाक्य है, राजन रोज स्कूल जाता है। शब्द है अभी। मैंने इस वाक्य को इस प्रकार बदला है, राजन अभी स्कूल नहीं जा रहा है। अब आप वाक्यों को बदलिए। एक वाक्य है, वे रोज बाजार जाते हैं। इसे बदलने के लिए शब्द है आज। दो, मेरा भाई रोज यहाँ आता है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द है इस समय। तीन, गीता प्रतिदिन गाना गाती है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द है इस समय। ख, कुछ और वाक्य बदलिए। इन्हें बदलने के लिए भी मैं आपको एक शब्द दूँगा। उदाहरण के लिए, मोहन प्रतिदिन दूध पीता है। इसे बदलने के लिए शब्द है चाय। और मैंने इस वाक्य को इस प्रकार बदला है, मोहन इस समय चाय पी रहा है। अब आप वाक्य बदलिए। एक वाक्य है, हम प्रतिदिन कसरत करते हैं। इसे बदलने के लिए शब्द है व्यायाम। दो वाक्य है, रीता रोज रोटी खाती है। इसे बदलने के लिए शब्द है फल। तीन, बाबूजी हमेशा कलम से लिखते हैं। इसे बदलने के लिए शब्द है पेंसिल। चार, रमेश रोज सुबह पार्क में जाता है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द है स्कूल।
पाँच, अरविंद रोज शाम को पढ़ाई करता है। इस वाक्य को बदलने के लिए शब्द है सुबह। पाँच, अब मैं आपको कुछ शब्द दूँगा। इनकी सहायता से आप वाक्य बनाइए। ठीक ठाक, मज़े में, बात करना, अभ्यास करना, पानी देना। छः। इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, अमरनाथ कौन हैं? दो, श्यामला क्या कर रही है? तीन, राजेश क्या कर रहा है? चार, श्यामला इन दिनों क्या सीख रही है? पाँच, भाभी जी क्या कर रही हैं?
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.